ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली चार दस दो हज़ार चौबीस। मीठे बच्चे, तुम जितना जितना बाप को प्यार से याद करेंगे, उतना आशीर्वाद मिलेगी। बाप करते जाएँगे। प्रश्न, बाप बच्चों को किस धर्म में टिकने की मत देते हैं? उत्तर, बाबा कहते हैं, बच्चे, तुम अपने विचित्रता के धर्म में टिको, चित्र के धर्म में नहीं। जैसे बाप विदेही विचित्र हैं, ऐसे बच्चे भी विचित्र हैं। फिर यहाँ चित्र शरीर में आते हैं। अभी बाप बच्चों को कहते हैं, बच्चे विचित्र बनो, अपने स्वधर्म में टिको, देह अभिमान में नहीं आओ। प्रश्न, भगवान भी ड्रामा अनुसार किस बात के लिए बाध्यमान है? उत्तर, ड्रामा अनुसार बच्चों को पतित से पावन बनाने के लिए भगवान भी बाध्यमान है, उनको आना ही है पुरुषोत्तम संगम युग पर। ओम शांति। बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। जब ओम शांति कहा जाता है तो गोया अपनी आत्मा को स्वधर्म का परिचय दिया जाता है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, सिर्फ भगवान का पूरा परिचय नहीं है, भगवान अपना और आत्मा का परिचय देने ही आते हैं। दूसरी पॉइंट, पुरुषोत्तम संगम युग पर संगम युग की समझानी भी देते हैं। पुरानी दुनिया और नई दुनिया के बीच में ही बाप आते हैं। तीसरी पॉइंट, मृत्यु लोक में आयु कम होती है, अकाले मृत्यु होती रहती है। वह फिर है अमर लोक, जहाँ अकाले मृत्यु नहीं होती क्योंकि पवित्र है। चौथी पॉइंट, यहाँ तो बाप कहते हैं मुझे हर वर्षे को याद करो, हद के संबंध को छोड़ अब बेहद के संबंध को याद करना है। पांचवी पॉइंट, अगर तुम मेरी मत पर चल पवित्र नहीं बनेंगे तो सौ गुणा दंड भोगना पड़ेगा। बाप का बनने के बाद अगर कोई भूल होती है तो फिर गायन है, सदगुरु के निंदक ठौर ना पाए। छठवीं पॉइंट, बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चे तुम देवी घराने के थे, अभी अपनी चाल को देखो, ये देवी देवता बन सकते हैं, ऐसे नहीं सब लक्ष्मी नारायण बनेंगे। सातवीं पॉइंट, ब्रह्मा विष्णु शंकर को देवता कहा जाता है। ब्रह्मा देवताय नमः, विष्णु देवताय नमः, फिर कहते हैं शिव परमात्माए नमः, तो परमात्मा बड़ा ठहरा ना।
आठवीं पॉइंट, सब मनुष्य भक्ति में है। ज्ञान सागर जगत का गुरु एक को कहा जाता है। अभी तुम जानते हो सर्व का सदगति दाता है, अब यह समझावें कैसे। नौवीं पॉइंट, बाप को भूलना यह भी ड्रामा में नोंद है। बेहद का बाप ऊंच ते ऊंच है, वह कोई हद का वर्षा तो नहीं देगा ना। लौकिक बाप होते भी बेहद के बाप को सब याद करते हैं। दसवीं पॉइंट, बच्चे ख्याल करते रहते सतयुग में क्या होगा। सतयुग याद पड़ेगा तो सत बाबा भी याद पड़ेगा। बाबा हमको सतयुग का मालिक बनाते हैं। वहाँ यह पता नहीं कि हमको यह बादशाही कैसे मिली है। इसलिए बाबा कहते हैं लक्ष्मी नारायण में भी यह ज्ञान नहीं है। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट, यह रूहानी पढ़ाई बहुत ऊंची और डिफ़िकल्ट है। इसमें पास होने के लिए बाप की याद से आशीर्वाद लेनी है, अपने कैरेक्टर सुधारने हैं। दूसरी पॉइंट, अभी कोई भी इलीगल काम नहीं करना है। विचित्र बन अपने स्वधर्म में टिकना है और विचित्र बाप की लीगत मत पर चलना है। वरदान आज बाबा ने दिया, बाप के साथ द्वारा पवित्रता रूपी स्वधर्म को सहज पालन करने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भव। स्पष्टीकरण, आत्मा का स्वधर्म पवित्रता है, अपवित्रता पर धर्म है। जब स्वधर्म का निश्चय हो गया तो परधर्म हिला नहीं सकता। बाप जो है जैसा है, अगर उसे यथार्थ पहचान कर साथ रखते हो तो पवित्रता रूपी स्वधर्म को धारण करना बहुत सहज है, क्योंकि साथी सर्वशक्तिमान है। सर्वशक्तिमान के बच्चे मास्टर सर्वशक्तिमान के आगे अपवित्रता आ नहीं सकती। अगर संकल्प में भी माया आती है तो जरूर कोई गेट खुला है अथवा निश्चय में कमी है। स्लोगन आज बाबा ने दिया, त्रिकालदर्शी किसी भी बात को एक काल की दृष्टि से नहीं देखते, हर बात में कल्याण समझते हैं। ओम शांति।